वक्त हो गया एक मिरनाओ की special report का को बता दे लगातार मिरनाओ महान अगरों में जो कोविड health lines हैं उसकी परताल करता रहा है हमने ऐसी ही परताल बाकि शहरों में भी की थी और आज बारी है बेंगलूरू की एक health line की परताल के जुरू में bed availability य cessation बताने वाली हेल्प लाइन नंबर 1912 का हाल जाने की कोशिश की है इस हेल्प लाइन नंबर की शुरुआत बीते महिने की गई थी ताकि मरीज को और उनके परिवारों को अस्पताल की बैट की उपलंगता जानने में आसानी हो हाला कि ये help line number भी लोगों को बुरी तरह से निराश कर रही है आपको बता दे कि जब हमारी संबादाता नेहा हिबाले ने इस help line में contact करने की कोशिश की तो क्या कुछ हुआ पहली बार number डायल करने पर attendant से संबर्ख होने में करीब करीब 5 minute का समय लग जाता है तो अगर आपके जो मरीज हैं उनकी हालत गंभीर है और जब एक एक सेकेंड बहुत जादा माइने रखता हो उस समय में 5 minute का वक्त लगया attendant को उस call का जवाब देने में फिर जिसके बाद वो कई तरह के सवाल करेंगे आंसर करने के बाद और फिर call को अगले 5 minute के लिए hold पर भी रख देंगे इसके बाद भी bed मिलने की या फिर bed के बारे में कोई जानकारी मिलने की कोई भी guarantee नहीं है आपको बता दे कि आपका call इसके बाद बेंगलूरू नगर पालिका के अधिकारियों को ट्रांसफर कर दिया जाएगा जो अधिकतर मौके पर आपका call उठाएंगे ही नहीं हमने उन नमबरों पर तीन बार call करने के कोशिश की लेकिन हर बार हमें एक जैसा ही response मिला एक ही जैसी ही प्रतिक्रिया मिली देखिए मिरनाव की एक खास report करते जैसे करिकिन है जैसे करांगे जैसे वसहीं को ड dizाबस तेने स्रक्री वसहीं को परोलिव यदेगा meinen एडी इसे ही रिसवाद के चाहिए जा नहां था ही जूट प्टिटान दुटेस्ट गूटारे में से काईं प्रीज़ु अगाता निम्मादा ही का दिनपला ही मज़धा में डार्ट लुट आप टो इंड लगाइट लुटारी अप्रूटो आपट लुटे आप हैं प्रहुब्स कोविश सोब्सास पूज़ टुवर्फ पूज़ दोर्भ टुब्सेंग याया, आफ डिया सीवी टेंटुब्स पूज़ लाज टीट। Okay, what size? 2174 Who is the attendant, madam? The name, the name of the attendant Yeah Neeti Please spell complete address, madam Madam, the complete address is Anjana Nagar of Maghudi Road Beetar Harli Yeah Please spell SRF number, madam 29 Okay 525 Okay 731 Okay 2443 Be a number, madam 778329 Okay Madam, what's the saturation level of patient? It's a T2, madam, like I told you Do you have breathing problem, madam? Yes, he's having difficulty in breathing Madam, what doctor has suggested them to allocate ICU bed or... ICU bed, madam He is in requirement of an ICU right now Because he's already a senior citizen with comorbidities Um, in which the hospital is... Sorry, he's not in any hospital right now, madam He needs a hospital bed Madam, madam, please wait for something, I'll take your information Okay One, be on hold, madam Okay Okay Hello, madam, are you there? Hello Yes Thanks for being online, madam Yeah I have... I have... I have... Let out the bed, madam Patiently the ICU bed gets ventilator Please wait for sometime Then you'll get callbacks from BBM to hear, madam Yes Yes By when will I know, madam, about the bed all open? How much time will this take? I have a brain and I have a... Take a look at the hand Madam, it may take some... Ask, madam Please wait No, no, that's okay, madam I will wait I just wanted to look at an idea of how long this might take Actually, ICU beds are not... That much of... Patients are not there Okay So, I don't... I don't have any idea, madam You can call for 108 Okay If... If... If the patient is in emergency, madam, at present now Yes, yes, madam His... Like I said, his oxygen... If I can call to 108 You can talk to them, madam Okay Sure Exposed projection Recording Hello Hello कोविध हेल्पलाइब बीदेंपी कोविध सहाइवानिका जी पन्दन नुवत्ती प्रेट्टो फोर बस्कॉम हेल्पलाइब बस्कॉम सहाइवानिके ये खास रिपोर्ट लाने वाली हमारी समवादाता नेहा हिबाले हमारे साथ लाइज जुड़े है नेहा ये पहली बार नहीं है जब बैंगलूरो में इस तरह की हेल्पलाइन जारी की गई हो और ये पहली बार ये भी मौका नहीं है जब इस तरह की हेलप लाइन पूरी तरीके से खस्ता हाल पाई गई हो आपने पूरी एक टीटेल रिपोर्ट भेजी है कि किस तरीके से मरीजों को लंबा इंतजार करना पड़ता है एक चोटी से चोटी जानकारी के लिए अगर कोई मरीज गंभीर हालत में है उसके लिए तो ये एक एक सेकिंड बहुत ही जादा भारी साबित हो सकता है जी देखें बिलकुल इन फाक्ट जब एप्रिल में ये हेल्पलाइन सेट अप किया था जब मिद एप्रिल में तब सरकार ने बोला था कि सिर्फ 30 ही लाइन रहेंगे लेकिन अभी हम देख सकते हैं अल्मोस अभी 20 देज के बाद जब भी हेल्पलाइन सेट अप हुआ है अभी 400 लाइन है लेकिन फिर भी एक minimum जो waiting period रहता है एक patient के अटेंडर के लिए call पूरा call complete करके थोड़ा भी जानकारी लेने के लिए वो almost about 20 minutes है और यहां की in fact जानकारी लेने के बाद भी वो bed allotment जो होना चाहिए जैसे कि आपने सुना अभी वो operator जिन से हमने बात की उन्होंने बोला कि bed allot किया है लेकिन वो bed के कोई details नहीं है कौन से hospital में या कि कितना time लगेगा ये bed मिलने में कोई भी जानकारी उनके पास नहीं है और उन्होंने ये भी बो information के लिए at least ये helpline काम आना चाहिए लेकिन हमने एक बार नहीं अल्मोस्ट भी चार-पांच बार ये helpline को जब call किया end में तीन options से impact हमारे पास एक तो ये था कि कोई जानकारी नहीं मिला ये helpline से दूसरा ये था कि call in fact transfer करेंगे करके BBMP officer को transfer करेंगे करके hold पे रख दिया almost 10 मिनिट तक और फिर भी कोई response नहीं आया और तीसरा ये कि उन्होंने impact दूसरा number दिया call करने के लिए जहां पर वो number भी impact गलत था यानि कि connect नहीं हुआ end results पता यही था चार-पांच बार call करने के बाद कि जो patient के attender call करेंगे उनको ये helpline से कोई जानकारी नहीं मिलेगा और दूसरी बात ये कि bed allotment तो बिलकुल भी नहीं हुआ